नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू सरकार स्टड़ी वेस सेजुके सन देखे, मैं इस वीडियो में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताने बाला हूँ जैसे कि आपको पता है, आप मॉबाइल या लेप्टॉप या कम्प्यूटर कुछ भी यूज करते होंगे जिसमें कि आप इंटरनेट चलाते हैं, इंटरनेट चलाने के लिए आप ब्राउजर को प्योग करते होंगे अब ब्राउजर हर कोई जानता होगा, जैसे कि आप देख सकते Microsoft Edge है, Google Chrome है इस ब्राउजर को आपने तो सभी ने देखा होगा, जैसे कि देखे, Google Chrome जो है Google Chrome के अंतरगत अगर देखोगे, तो आपको देखे, बहुत सारी चीजे मिलेगी जो कि सेटिंग के अंतरगत मिलेगी तो देखे, जब आप इंटरनेट चलाते हो, तो इंटरनेट चलाने के दौरान आपको लगता होगा कभी-कभी कि आपका ब्राउजर जो है, या इंटरनेट आपका स्लो चल रहा है चाहे मोबाइल की बात करे, चाहे लेप्टॉप की बात करे, या कोई कम्प्यूटर की बात करे तो ये जो वीडियो है, आपको सभी में काम आने वाला है ठीक है जो भी यूजर है इंटरनेट जो चलाते हैं किसी ने किसी ब्राउजर को उप्योग कर गए तो उनके लिए यहाँ पे मैं कुछ important चीज़े बताने बाला हूँ ध्यान से बने रही है वीडियो के अंतिताक तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले आप कोई भी ब्राउजर जैसे कि मैं Google Chrome सबसे ज़्यादा उप्योग होता है Google Chrome ठीक इसके लाब दूसरे भी बताऊंगा तो आप इस प्रकार से इसको open कर लेते हैं ठीक है आपके ब्राउजर में अनवस्यक डाटा जो है धेर सारा हो चुका है तो उन सारी चीजों को यहाँ पे मैं clear करना बताऊंगा तो आपको जाना कहाँ पर है या आप corner पर जाओगे right corner पर आपको टीन डॉट मिलेंगे तीन डॉट मिलेंगे यहाँ पर आपको जाना देखे सबसे नीचे दिख रहा है थर्ड नंबर पर setting setting में आप जाओगे तो आपको देखे बहुत सारी setting मिलेगी तो यहाँ कुछ important setting के बारे मैं बात करने वाला हूँ सबसे पहली जो चीज होती है वो होती है privacy and security इस पर आपको जाना है और इसी में आपको सारे important option देखने को मिलेंगे जैसे आप देखोगे तो नीचे आप देखोगे देखे clear browsing data जैसे आप इस पर click करोगे तो आपको देखने को मिलेगा देखे all time या फिर कुछ advance चीजे देखने मिलेगी तो basic के बारे में बात करते हैं पहले browsing history जितनी भी चीजे आपने आज तक search किया है उनको आप हटाना चाहते तो आप इस पर tick mark रखे दूसरी चीज cookies और other site data जैसे कि आप देखे जब आप पहली बार कोई website download मतलब search करते हो तो उसका data आपके browser पर नहीं होता परंतु next time वो data जो होता है उसमें store हो जाता है और आप जब search करते हो तो आसानी से जल्दी वो जो है आपकी browser पर आ जाती है क्यों क्योंकि पहले से कुछ file वहाँ पर download रहती है तो उसी को हम बोलते है cookies क्या बोलते है cookies कुछ case image file हो सारी चीज़े आपकी हट जाएगी और हटने के बाद आपका browser जो है तेज चलना सुरू हो जाएगा कुछ advance चीज़े होती है तो advance में आप जाओगे तो browsing history download history भी यहाँ पर होती है cookies होता है cash file साथ ही साथ आपने email id search किया होगा मतलब email id login किया होगा facebook login किया होगा कोई आवस् इस अब ब्राउजर में जैसे मान लीजे मैं हाँ देखे यहां मैं आपको बताता हूं कुछ चीज़े आप पहले से टाइप की रहते हैं ठीक है तो देखे यहां पर जैसे मान लीजे मैं www. क्या टाइप कर रहा हूं कुछ भी तो google type करने इस पहले google आ जा रहा है तो यह क्य इस चीज़े जो है यहां पर हट जाएगी ठीक और हटने के बाद आपका जो ब्राउजर है काफी तेज चलना शुरू हो जाएगा चलिए मैं इसको नहीं हटाता क्योंकि इसको इसको क्लियर डाटा कर देना चाहाए क्या करने पड़ेगा क्यों क्योंकि जो चीज़े है कोई हैकर बगेरा या जो इसपाई बेयर है बहुत सारे जो डाटा चोरी करने की जो टेकनिक है साइबर क्राइम से रिलेटेट चीज़े तो उनसे बचना है तो आपको देखिए यहां पर प्रोटेक्शन रखना पड़ेगा अपने ब्राउजर में तो देखिए यहां पर कोई प्रोटेक्शन नहीं रखना तो नौ प्रोटेक्शन ठीक है और तो यहां पर देखिए कुछ भी चीजों के लिए यहां पर रिकमंच नहीं करेगा Google Chrome फिर है step बेचे अब यहां पर आपको सारी security देखने को मिलेगी, तो कभी भी ध्यान रखना है, इसी protection का आप यूज करना, Microsoft Edge में भी आप जाओगे तो ये protection आपको मिलेगा, Google Chrome में भी जाओगे तो ये protection मिलेगा, कहाँ पर privacy के अंतरगत, security के अंतरगत, इस पर आपको रखना है, कुछ advanced चीजे भी देखने म मिलते हैं, पर ये हमारे काम की नहीं है, ठीक है, चलिए इसको मैं बापस चलता हूँ, आपको enhanced protection में ध्यान देना है, side setting के अगर बात करें तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जैसे आपका browser से आप वीडियो कॉल में बात करते हैं, या कोई meeting जोइन करते हैं, तो इसको भी आप allow कर सकते हो, नहीं तो आप don't allow कर सकते हैं, तो यह सारी चीज़े आपको देखने को मिलेगी यहीं पर, ठीक है, कहाँ पर side setting के अंतरगात, कुछ important चीज़े और होती है, चलिए यहाँ पर मैं देखा देता हूँ आपको, जैसे side setting हो गया, इसके अलावा देख आपको देखे, पहले से कुछ password यहाँ पर save रहते हैं, तो उनको भी आप देख सकते हैं, ठीक है, इस पर click करके, परन्तु यहाँ पर आपके जो windows का password है, वो डालना पड़ेगा, तो जैसे आप windows का password डालोगे, तो यहाँ पर आपको जो password है, save बाले, वो दिख जाएंगे, तो इस प्रकार से आप जो है, अपने Google Chrome या कोई भी browser को manage कर सकते हैं, ठीक है, इसके अलावा इसमें कुछ settings होती है, तो settings हमारे जादा काम की नहीं होती है, Google Chrome यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, जो आपका account है, वो login देख रहा है, ठीक है, synchronize की service देखने को मिलेगी, bookmark, import और export करने की चीज़े यहाँ देखने मिलेगी, चले यह बाकी की चीज़े आपकी अभी काम की नहीं है, मैंने आपको यहाँ पर दिखाया हूँ, कुछ important चीज़े, आप चाहते है, Google Chrome की सारी setting में बताऊं, जितनी भी चीज़े यहाँ important है, इसका tutorial में है, complete लेकर आऊं, तो आप मुझे comment box में बता सकते हैं, तो यह चीज़े आपके काम की रही होगी, मैंने privacy और security से related चीज़े बताए आपको, यह बहुत important है, ठीक है, data चोरी से related problem है, या आपके browser को slow चला रहा है, तो यह सारी चीज़ों के लिए आप इसका उप्योग कर सकते हैं, तो कैसा लगा वीडि इसी प्रकार की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंदे